Hello, good evening everyone. Welcome to our channel Useless Podcast. तो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है education system के ऊपर कि इंडिया में education system कैसा है और इसमें क्या क्या फ्लॉस हैं और फ़ायदे क्या है वो सब कुछ। और इसके लिए हमने एक टीचर को इनवाइट किया यहाँ पर जो कि ऑल्सो हमारा फ्रेंड भी है और हमारा व्लॉगिंग पार्टनर भी and now also podcast partner. So welcome mister Mukul Gupta.
Thank you जो आपने मुझे अपने शो पर बुलाया। तो बहुत टाइम से मैं भी यही सोच रहा था कि education system के बारे में बात होनी चाहिए, क्योंकि हमारे यूथ को और जो हमारी पुरानी जनरेशन है उनको भी मतलब इसके बारे में काफ़ी कुछ जानने की ज़रूरत है और इसमें काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आने के भी ज़रूरत है। तो I hope कि हम कुछ ना कुछ अच्छा मैसेज सबको दे पाएंगे।
तो मेरा भी मेन जो मोटिव है ये है कि हमारे education system में चेंज आना चाहिए, क्योंकि I think जो कि 1995 से और अब तक education system हमारा बिल्कुल सेम है। हमारी सभी बुक्स, सभी लेसन्स, सब कुछ बिल्कुल सेम है, उन्हें अप टू डेट नहीं किया गया। प्लस जो भी हम स्कूल में हमें एज ए सिलेबस पढ़ाया जाता है वो हमारे लाइफ में आगे चलकर बिल्कुल भी काम नहीं आता और हद से ज़्यादा सिलेबस होता है, जिसके कारण जो स्टूडेंट्स हैं पास होने के लिए सिर्फ रट्टा लगाते हैं, उस चीज़ को समझते नहीं हैं, सिर्फ रट्टा लगाते हैं ताकि पास हो पाएँ और फिर बाद में पास होकर वो सब कुछ भूल जाते हैं। पर मेरे मानने से, मेरा जो मानना है वो ये है कि education system में ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जो कि हमारी लाइफ में आगे भी काम आए। सिलेबस भले ही कम हो लेकिन वो काम वाला हो ताकि सारी उम्र बच्चा याद रख पाए जब बड़ा भी हो और वो दूसरों को भी सिखा पाए। क्या आपको आज तक आपने जो भी स्कूल में पढ़ा है, जितने भी लेसन्स हैं, कुछ भी पढ़ा है, चाहे एग्रीकल्चर हो, चाहे मैथ, साइंस, सोशल स्टडी, कुछ भी हो, आपको कुछ भी याद है उसमें से?
मैथ साइंस तो याद है <laughs> क्योंकि उसका मैं टीचर।
<laughs> अरे सॉरी, मैंने मैथ का सब्जेक्ट बोल
यहाँ पर एक बात है कि पिछले दो तीन सालों में ना हमारी गवर्नमेंट ने जो एजुकेशन पॉलिसी में छोटे मोटे चेंजेस किए हैं, उसके साथ सिलेबस तो चेंज हुआ है, बट जो मेन इशू ये है कि आज भी जो मतलब हमारे जितनी भी जनरेशन है ना, उनकी यही सोच है कि हमारे बच्चे के मार्क्स आने चाहिए, उसको अंडरस्टैंडिंग हो या ना हो। तो इसमें मैं तो ये मानता हूँ कि बच्चों और स्कूल से, स्कूल के साथ साथ जो जो आज की जनरेशन के पेरेंट्स हैं, तो पेरेंट्स का भी इसमें कसूर उतना ही है जितना स्कूल टीचर का होता है, उतना ही कसूर उसके साथ साथ पेरेंट्स का भी है, क्योंकि पेरेंट्स सिर्फ इसी बात पर फोकस करते हैं कि हमारे बच्चे के मार्क्स कितने आए हैं। वो उन्हें फोर्स करते हैं, वो तो वो वो बाद में स्कूल टीचर को भी फोर्स करते हैं। मतलब सभी एक जैसे नहीं होते, ठीक है ना, कुछ पेरेंट्स भी अच्छे होते हैं और कुछ स्कूल टीचर भी अच्छे होते हैं। बट ये भी केसेस मैंने बहुत ज़्यादा मतलब ऑब्जर्व किए हैं कि जो पेरेंट्स होते हैं ना, वो सिर्फ यही देखते हैं कि मेरे बच्चे के मार्क्स आने चाहिए, जैसे भी आएँ बस ठीक है। उनको ये नहीं मतलब होता कि उसकी अंडरस्टैंडिंग है या नहीं है, उनको बस मार्क्स से मतलब है। उसी खौफ के अंदर जब बच्चा फिर ना मतलब अंडरस्टैंडिंग को छोड़ देता है, वो सिर्फ ये सोचता है कि मुझे रट्टा मारना है, मार्क्स लाने हैं, बस ठीक है।
इसीलिए उनका जो एजुकेशन में या मतलब किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट ही नहीं रहता। ठीक है ना? तो I think कि थोड़ा सा पेरेंट्स को भी इसके बारे में सोचना चाहिए कि आपके बच्चे की अंडरस्टैंडिंग क्या बन रही है, उसको देखिए। मार्क्स का तो कोई यूज़ ही नहीं है ना, वो तो यूज़लेस है, जैसे हमारा podcast है।
<laughs> मैं कहने वाला था। तो education system को सुधारने के लिए क्या क्या किया जा सकता है आपके एक्सपीरियंस के हिसाब से?
मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से भी चलो मुझे कुछ मतलब ये नहीं है कि जो मैं कहूँगा मतलब उससे हो जाएगा, बट जो मुझे फील होता है वो ये है कि मतलब ये ना मतलब काफ़ी ज़्यादा मतलब ये ऐसा काम नहीं है कि मतलब भी साल में हो जाएगा या फिर दो साल में हो जाएगा, इसको कम से कम छः सात साल का टाइम और चाहिए। क्योंकि मेनली प्रॉब्लम कहाँ होती है कि हमारी जो सरकारें हैं वो जितनी भी एजुकेशन पॉलिसी बनाती हैं ना, वो सिर्फ उनके लिए बनाती हैं कि जो बच्चे स्कूल ही नहीं जाते। ठीक है ना? आप लोग जब आप अगर प्राइमरी स्कूल या फिर गवर्नमेंट स्कूल को अगर हम लोग देखते हैं तो वो सिर्फ उनके लिए सिस्टम बनाते हैं। फिर उसके बाद जैसे मतलब उसके जो ऊपर के लोग होते हैं, ठीक है ना, जैसे कि कोई मीडियम क्लास की फैमिलीज़ हैं, वो थोड़े से ऊपर आ जाते हैं, ठीक है ना। उनका हम ये कह सकते हैं कि भी मतलब वो बच्चे स्कूल तो जाते हैं हमेशा, बट वो फिर ये चाहते हैं कि हमें भी औरों जैसी अच्छी एजुकेशन मिल पाए। उनके लिए हमारी गवर्नमेंट के पास इतनी खास कोई पॉलिसी होती नहीं, क्योंकि वो अपना सारा जोर उसी तरफ होता है कि जो बच्चे स्कूल नहीं जाते पहले उनको स्कूल लेकर आना है। ठीक है,
और education system जहाँ तक मुझे लगता है कि हमारे इंडिया में जितना मैंने भी ऑब्जर्व किया है, वो कोई एजुकेशन देने का तरीका नहीं, वो सिर्फ एक बिजनेस है। हमारे यहाँ प्राइवेट स्कूल्स हैं इतने ज़्यादा, उन्होंने education system को अपना बिजनेस बनाया हुआ है और बिजनेस भी ऐसे बनाया है कि वो फंसा लेते हैं स्टूडेंट्स के साथ साथ पेरेंट्स को भी। तो जैसे कि आप स्टार्ट कर लो यूनिफॉर्म से, मेरे हिसाब से तो यूनिफॉर्म स्कूल में सिर्फ एक या हफ्ते में एक दिन पहननी चाहिए। क्योंकि इसका जो रीज़न जो है वो मैं कह रहा हूँ इस बात का ये कि उन्होंने अपनी जो अलग से यूनिफॉर्म स्कूल वाली बनाई होती है ना, वो या तो स्कूल से प्रोवाइड करते हैं या फिर उन्होंने अपने ऑथोराइज डीलर जो दुकानदार होते हैं उनको दी होती है कि यहीं से लेंगे। तो वो स्कूल में बताते हैं कि यही हमारी कुछ पर्टिकुलर शॉप से चार या पाँच, वहीं से आपको यूनिफॉर्म लेनी है, उसके अलावा नहीं। दूसरा जो है इनका बिजनेस मॉड्यूल, वो नोटबुक्स जो होती हैं, जैसे अभी क्लासमेट है या फिर बेल टेन ऑन टेन या ऐसी कोई भी बुक्स हैं, नोटबुक्स हैं सॉरी, तो वो कहते हैं वो नहीं चलेंगी। वो अपने स्कूल की प्रिंट की गई, जो कि बहुत ही मैं कहूँगा कि घटिया क्वालिटी की होती है, वो स्टूडेंट्स को फोर्स करते हैं कि यही लेनी है और इसी से आप काम करोगे, आप बाहर के नहीं खरीद सकते। तो ये भी है। तीसरी बात वो बुक्स की, तो एक साल जो बुक्स यूज़ करी है किसी स्टूडेंट ने, नेक्स्ट ईयर वो स्टूडेंट अपने भाई या बहन किसी को भी वो बुक्स दे नहीं सकता, वो स्कूल वाले एक्सेप्ट ही नहीं करते। वो बोलते कि हर साल हमसे नई बुक्स खरीदो, तो मतलब चेंज करो। तो अगर आप मान भी लीजिए, देखो इसमें छुपाने वाली बात नहीं है कि सरकारी स्कूल में एजुकेशन कैसी होती है, हमें भी पता है। तो इसलिए गरीब से गरीब आदमी भी पेरेंट्स यही कोशिश करते हैं कि हम हम चाहे जो है जितने जैसे भी पैसे कमाए अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन दे पाएँ तो प्राइवेट स्कूल में डाल देते क्योंकि वहाँ पर केयर होती है, education system अच्छा होता है। बट अगर कोई माँ बाप अपनी मेहनत से कमा के पैसे मुश्किल से बच्चे को प्राइवेट स्कूल में डाल भी देता है तो फिर ऐसे खर्चे जो हैं वो उन्हें बहुत तंग करते हैं। तो फिर वो इवेंचुअली या तो अपने बच्चों को किसी और स्कूल में डाल देंगे या गवर्नमेंट स्कूल में डाल देंगे। तो ये चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा अपने education system में बिजनेस बना हुआ है तो इस कारण भी काफ़ी बच्चे पीछे रह जाते हैं। तो इसके बारे में आपका आप भी प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते रहे हो तो आप कुछ बताइए इसके बारे में कुछ एक्सप्लेन करिए।
मेन बात यह है कि जो हमारे इंडिया में ना कि आप ये कह सकते हैं कि आधे से ज़्यादा लोग जो भी स्कूल्स में टीचिंग करते हैं, मोस्टली आप कह सकते हैं कि प्राइवेट स्कूल्स में जो टीचिंग करते हैं, वो वहाँ पर सिर्फ इसीलिए आते हैं क्योंकि उनको कोई और जॉब नहीं मिलती।
हम्म।
ठीक है ना, जॉब्स है नहीं इंडिया में इतनी ज़्यादा क्योंकि जितनी हमारे यहाँ पर पॉपुलेशन है उसके अकॉर्डिंग। तो इसीलिए जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो एक तरह से अपना बिजनेस ही चलाते हैं। ठीक है ना।
हम्म।
और दूसरी बात यह है कि जो हमारे जितने भी लोग हैं वो यही सोचते हैं कि प्राइवेट स्कूल्स में अच्छी एजुकेशन होगी, ठीक है ना, तो वो जो उनका रूल चलता है फिर वो उसी तरह से ही उनकी और बस मतलब जितने उन्होंने पैसे मांग लिए बस ठीक है।
हाँ, बाकी जो अपना education system है उसमें तो बहुत ज़्यादा फ्लॉज हैं जिसको अगर हम एक्सप्लेन करना चाहें या फिर शेयर भी करना चाहें सो हमें एक वेल रिसर्च जो है करनी पड़ेगी उसके ऊपर। क्योंकि हम जितना भी अपने अब अब तक अपन शेयर किया ये हमारा जो खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस उसके बेसिस पर है। तो अगर बात करें हम इंटरनेश सॉरी नेशनल इंटरनेशनली अगर नेशनली बात करें तो काफ़ी कुछ रिसर्च करना पड़ेगा हमें। सो, ये एक OTG टेस्ट हमारा podcast था जो कि ऑल्सो अनऑफिशियल है। इसके बाद वाला जो हमारा podcast आएगा वो ऑफिशियल होगा इसमें हमारा दोस्त पिंदर भी साथ में होगा। तो तब हम शुरू करेंगे अपना मेन पोस्ट का एपिसोड फ़र्स्ट वन से। So thanks for watching everyone and thanks Mukul to be here तो आज का podcast यहीं पे ख़त्म करते हैं एंड I hope कि आपको कुछ नई चीज़ें यहाँ सुनने को मिली होगी या फिर आप भी इन चीज़ों से रिलेट कर रहे होंगे। तो अगर आपके कुछ सुझाव हैं education system को लेकर तो प्लीज़ हमें बताना ज़रूर और मिलते हैं एक नए podcast के साथ और अपने ऑफिशियल podcast के साथ बहुत ही जल्द। तब तक के लिए take care and good bye.